आखिर कब आएगा CSIR NET June 2024 का नोटिफिकेशन? यही सवाल हम सब लोगों से पूछ रहे हैं, हर यूट्यूब लाइव में यही सवाल पूछा जा रहा है। और आ, मुझे लगा कि इस आ, आपके अनसर्टनटी को, आपके आ, आपके इस एंग्जाइटी को थोड़ा सा कम किया जाए, इसलिए ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो हम यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे कि CSIR NET का नोटिफिकेशन कब एक्सपेक्टेड होता है, कितने दिन पहले आता है एग्ज़ाम के, और इस बार कब आएगा, क्या आशंका है। ठीक है, तो C S I R NET, C S I R N T A का एग्ज़ाम डेट ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। एक तो U G C NET exam भी उसी टाइम पे होता है। CSIR NET का जो एग्ज़ाम है वो साइंसेस के लिए है, पांच अलग अलग फील्ड्स में होता है, chemical science, physical science, life science, mathematical science और अर्थ एंड एटमॉस्फेरिक साइंसेस में होता है। और ये पांच ही साइंस के फील्ड्स हैं, टोटल दो ढाई लाख कैंडिडेट होते हैं सब मिला के। मगर वहीं पे दूसरा एक एग्ज़ाम होता है जो होता है यूजीसी नेट का, जो भी जून और दिसंबर में कंडक्ट किया जाता है। यूजीसी नेट में कई गुना ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं CSIR NET के कंपैरिजन में। ठीक है, तो यूजीसी नेट का जो एग्ज़ाम होता है वो बहुत ज़्यादा, उसका जो आ, आप कह सकते हो उसका जो मैनेजमेंट है वो थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है as compare to CSIR NET exam. और इसीलिए यूजीसी नेट एग्ज़ाम का डेट क्या है उस पर भी थोड़ा सा डिपेंड करता है कि CSIR NET का एग्ज़ाम का डेट क्या होगा। ठीक है, और अब तक की खबर ये है कि अभी तक यूजीसी नेट का नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है। ठीक है, तो ये एग्ज़ाम ऐसा माना जाता है कि जून टेंथ से जून ट्वेंटी फर्स्ट तक कहीं ना कहीं कंडक्ट किया जाएगा। तो इस एग्ज़ाम में कई गुना ज़्यादा स्टूडेंट्स अपीयर करते हैं और इसीलिए जो सेंटर्स का अवेलेबिलिटी यूजीसी और एनटीए को एक तैयार करना होता है, मैनेज करना होता है, उसका आप कह सकते हो कि प्रायोरिटी ज़्यादा है as compare to CSIR UGC NET exam. ठीक है, जिसमें कम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं। ठीक है, और यूजीसी नेट एग्जाम में पेपर भी बहुत ज़्यादा है, स्टूडेंट्स भी बहुत ज़्यादा है, तो ऑफकोर्स उसके डेट एक बार फाइनलाइज हो जाते हैं तो सीएसआईआर का भी नोटिफिकेशन इमीडिएटली आ जाएगा। इसके साथ साथ एक और चीज़ हुई है आ, कि मार्च में एक गाइडलाइन जारी किए थे यूजीसी ने कि अब CSIR NET exam ही पीएचडी एडमिशन्स के लिए आ, एक स्टैंडर्ड एग्ज़ाम माना जाएगा। जो यूनिवर्सिटीज़ जो अलग अलग पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स लेते हैं वो आ, शायद वो अब यूटिलाइज नहीं होंगे पीएचडी एडमिशन्स के लिए। तो इसकी वजह से भी कहीं ना कहीं आ, मुझे लगता है कि ये जो प्रोसेस था कि CSIR NET exam dates announcement का, तो वो प्रोसेस भी थोड़ा सा डिले हुआ है, क्योंकि मार्च एंड में हमने एक ट्वीट देखा था C N T A C S I R और एन टी ए का, कि जहाँ पे उन्होंने बताया था कि अप्रैल फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए कि सीएसआईआर का एग्जाम कब होगा, वो अब तक नहीं आया हुआ है। आज है 18 अप्रैल। ठीक है, सो अब हम थोड़ा सा प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि ये नोटिफिकेशन कब आ सकता है, कब तक आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि CSIR NET का एग्जाम कब है।
ठीक है, तो सबसे पहले CSIR NET के एग्जाम डेट्स, पिछले दो एग्जाम डेट्स क्या थे ये एक बार देखते हैं कि जून 2023 का एग्जाम हुआ था 6, 7, 8 जून। ठीक है, ये अगर हम स्टैंडर्ड मान के चलते हैं तो अप्रैल फर्स्ट वीक तक नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए था, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसका मतलब 6, 7, 8 जून को जून के फर्स्ट वीक में कहीं भी एग्जाम नहीं होने वाला, ये डेफिनेटली हमें पता है। ठीक है, दिसंबर का एग्जाम दिसंबर एंड में हुआ था। ठीक है, ये भी एक्चुअल, ये दोनों जो डेट्स हैं जून 2023 और दिसंबर 2023, ये सीएसआईआर के नॉर्मल पैटर्न को लेकर नहीं चलते हैं। ठीक है, क्योंकि सीएसआईआर का एग्जाम नॉर्मली प्री कोविड, मतलब कोविड के पहले जब सारे यूनिवर्सिटीज़ के जो साइकिल्स थे, एग्जाम साइकिल्स थे, वो प्रॉपरली चल रहे थे, तब हमेशा जून के थर्ड संडे को और दिसंबर के थर्ड संडे को एग्जाम होता था। साल में दो बार होता था और जून और दिसंबर के थर्ड संडे को होता था हमेशा। ये पिछले तेरह साल तक ये कायम था, 2019 तक। 2019 के बाद ये शेड्यूल डिस्टर्ब हुआ। ठीक है, ऑफ कोर्स कोविड के चलते बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस आ गए और इसलिए वो शेड्यूल डिस्टर्ब हुआ। तो पिछले साल के ये जो डेट्स हैं उस शेड्यूल को वापस लाइन पे लाने के लिए आ, की कोशिश पूरी की गई है सीएसआईआर के थ्रू। ये हमें दिख रहा है कि एग्ज़ाम साल में एक बार कंडक्ट हो रहा था, एक साल तो एग्ज़ाम ही नहीं कंडक्ट हुआ, 2021 में एग्ज़ाम हुआ ही नहीं। तो पिछले साल एटलीस्ट उन्होंने ये कोशिश की कि साल में जैसे दो बार एग्ज़ाम होता था, एक बार जून में एक बार दिसंबर में, वैसे दो एग्ज़ाम्स हो गए। ठीक है, और आ, अब उनका मुझे लगता है कि आगे जाकर एक बार फिर से जो उनका पुराना सेट पैटर्न है उस पैटर्न में ही वापस एग्जाम्स कंडक्ट करने की उनकी कोशिश रहेगी, ऐसा मुझे लगता है। मतलब जून का थर्ड संडे और दिसंबर का थर्ड संडे। ठीक है, अब पहले संडे को एग्जाम होते थे तब वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम नहीं था, वो पेपर बेस्ड एग्जाम था, इसीलिए एक ही दिन में सारे एग्जाम्स हो जाते थे। अब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम मतलब सेंटर में उतने कंप्यूटर्स होने चाहिए, उतने ज़्यादा अमाउंट में सेंटर्स की भी ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए अब आपको पता है कि यहाँ पे जो तीन डेट्स दिख रहे हैं आपको, वो तीन तीन डेट्स क्यों दिख रहे हैं? क्योंकि हर दिन किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का या दो पर्टिकुलर सब्जेक्ट के एग्जाम्स होते हैं। जैसे लाइफ साइंस का पहले दिन हुआ था, दूसरे दिन केमिकल साइंस, फिजिकल साइंस का हुआ, तीसरे दिन मैथमेटिकल और एटमॉस्फेरिक साइंसेस का हुआ। इस तरह के, इस तरह से तीन अलग अलग दिन एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। ठीक है, और इसी वजह से ये जो CSIR NET का एग्जाम पैटर्न है ये थोड़ा सा अब इसका मैनेजमेंट थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड हो गया था प्री कोविड के कंपैरिजन में, अब थोड़ा और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। ठीक है, और इसीलिए मुझे लगता है कि सीएसआईआर को और एनटीए को ये पैटर्न वापस लाने में थोड़ी सी तकलीफ हो रही है। ओके, अब अगला सवाल है कि जून 2024 का एग्जाम कब होगा। ठीक है, तो थोड़ा सा देखते हैं कि उन्होंने पिछले दो एग्जाम्स अनाउंस कब किए थे। तो दिसंबर का जो एग्ज़ाम था, ठीक है, सॉरी जो जून का जो एग्ज़ाम था तो वो उन्होंने 11 जनवरी को अनाउंस किया था, ठीक है। पहली बार वो एग्ज़ाम 11 जनवरी को अनाउंस किया गया था कि दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, उन्होंने जून के साथ मर्ज करके अनाउंस कर दिया था और उन्होंने टेंटेटिव डेट्स दे के रखे थे मई जून 2023, ठीक है। तो ये बहुत एडवांस में नोटिफिकेशन आया था और फाइनली एग्ज़ाम हुआ जून सिक्स सेवन्थ एट जून को, दो महीना पहले नोटिफिकेशन आ, आ चुका था कि Online Application स्टार्ट हुआ है। वैसे ही दिसंबर का एग्ज़ाम था 26, 27, 28 दिसंबर को, ठीक है, और इसका नोटिफिकेशन उन्होंने जारी किया था सितंबर में। तो ये डेट्स डिक्लेयर किए थे बट Online Application स्टार्ट नहीं हुआ था। Online Application सितंबर में स्टार्ट नहीं हुआ, वो इनफैक्ट नवंबर में हुआ, वो बहुत ही डिलेड चला था। ये भी सीएसआईआर के पैटर्न को छोड़ के है, एनटीए के पैटर्न को छोड़ के है। नॉर्मली जो Online Application होता है वो तीन महीना पहले स्टार्ट होता है और एक महीने तक चलता है, मतलब चार हफ्ते या पांच हफ्तों का पीरियड कैंडिडेट्स को दिया जाता है एप्लीकेशन पूरा करने के लिए। तो मान लीजिए कि दिसंबर का एग्जाम है तो नवंबर छोड़ दीजिए, अक्टूबर छोड़ दीजिए, ठीक है, सितंबर में कहीं ना कहीं Online Application स्टार्ट हो जाता है, या फिर दिसंबर एंड में एग्जाम होने वाला है तो अक्टूबर में स्टार्ट होगा, ठीक है। बट पिछले साल Online Application कब स्टार्ट हुआ वो यहाँ पे आप देख सकते हो, एक नवंबर, मतलब एट वीक्स प्रायर, एग्जैक्टली आठ हफ्ते पहले ये शुरू हुआ था, ठीक है। सो एग्जाम डेट था 26, 27, 28 और एग्जैक्टली आपने वहां से आठ हफ्ते पीछे काउंट किया तो वो एक नवंबर का डेट आ गया था, ठीक है। तो हमें लग रहा है कि इस बार भी आ, ये इसी तरह से आठ हफ्तों का ये जो एक आ, उनका कैलकुलेशन है वो इस बार भी रखेंगे, और इसीलिए ये Online Application कब शुरू होगा इसका आ, इसका हमारा प्रेडिक्शन क्या है कि एग्जाम डेट से एग्जैक्टली दो महीना पहले या टू मंथ्स और एट वीक्स अर्लियर, ठीक है, आठ हफ्ते पहले ये हो जाएगा। अगर ऐसा हमने मान लिया तो अगर अब जैसे एक संडे को एक दिन एग्जाम नहीं होगा, एक पूरे हफ्ते में एग्जाम होता है, तो 17 से 22 जून, मतलब जून के थर्ड वीक में, जैसा उनका नॉर्मल एक सिस्टम रहा है, 17 से 22 अगर एग्जाम डेट्स हैं तो मतलब इस शनिवार को, ठीक है, इसी शनिवार को 20 अप्रैल को मुझे लगता है कि इनका ऑनलाइन नोटिफिकेशन आ जाएगा। नोटिफिकेशन आएगा 20 अप्रैल को और Online Application स्टार्ट होंगे सोमवार से, मतलब 22 अप्रैल से, ठीक है। ये पहला एक पॉसिबिलिटी है। बट यूजीसी नेट के भी अभी तक नोटिफिकेशंस नहीं आए हैं। तो जैसा आ, हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया कि यूजीसी नेट का एग्जाम एक बार फाइनलाइज होता है तो उसके बाद जनरली सीएसआईआर का इमीडिएटली नोटिफिकेशन आता है। तो अगर यूजीसी नेट का नोटिफिकेशन इस शनिवार तक नहीं आ पाया, ठीक है, या फिर या, या अगले हफ्ते आया, तो सीएसआईआर के एग्जाम का नोटिफिकेशन 27 अप्रैल तक डिले हो सकता है, मतलब अप्रैल के लास्ट वीक तक डिले हो सकता है। और फिर वहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशंस 29 अप्रैल को शुरू हो गए तो जून के फोर्थ वीक में एग्जाम्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और मुझे तो लगता है कि ये ज़्यादा प्रॉबेबल है, ठीक है। ये मुझे लगता है कि 17 से 22 जून के बीच में कहीं ना कहीं एग्जाम होने वाले हैं, जिसका मतलब इस शनिवार को 20 अप्रैल को आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि CSIR का नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। बट अगर इस शनिवार को भी नहीं आया या 22 अप्रैल से Online Application स्टार्ट नहीं हो पाए, तो मुझे लगता है अगले शनिवार तक इंतजार करेंगे, बट इसका मतलब एग्जाम भी एक हफ्ता आगे पुश होगा, ठीक है। सो नोटिफिकेशन कब आएगा इसकी चिंता में मत रहिए, जून में एग्जाम होकर रहेगा ऐसा हमें लगता है, ठीक है, क्योंकि CSIR पूरी कोशिश कर रहे हैं, ये हमें भी लग रहा है। यूजीसी नेट का नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है, ऐसी आ, ऐसी खबरें हैं, ठीक है। तो वो एक बार नोटिफिकेशन आ जाएगा तो मुझे लगता है CSIR का भी इमीडिएटली आ जाएगा। तो जिन्होंने प्रेपरेशन रोक दिया है, पॉज किया है, बहुत बड़ी गलती की है, ये करना ही नहीं है। और इसमें आपकी सहायता के लिए हमने हमारे IFAS के फ्री ऐप पे बहुत सारा स्टडी मटेरियल अपलोड करके रखा है। प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस है जो आपको बताएगा कि रिवीजन कौन से टॉपिक का करना है, फोकस कौन से टॉपिक्स पे आ, करना है और प्लान कैसे करना है इन आठ हफ्तों का। आपने देखा कि आठ हफ्ते मिलते हैं आपको नोटिफिकेशन से एग्जाम तक, तो वो आठ हफ्ते प्रॉपरली प्लान करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके साथ साथ पिछले पाँच साल का कट ऑफ, पिछले पाँच साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से सब कुछ हमने हमारे IFAS के ऐप में अपलोड करके रखा है, ठीक है। सो अभी जाकर ये आ, जो हमारा फ्री ऐप है IFAS का, वो डाउनलोड करिए और ये सारा जो खजाना आपको मिल सकता है, इस खजाने को खजाने का पूरा लाभ उठाइए, ठीक है। आ, इसके साथ साथ ये खजाना सिर्फ IFAS के फ्री ऐप में नहीं, हमारे वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। तो I F S online dot com इस वेबसाइट पे जाकर भी आप हमारे CSIR NET के फ्री कोर्स में ये सारी जानकारी देख सकते हो, ठीक है। तो आ, आपको हमारे प्रेडिक्शंस के बारे में क्या लग रहा है, ये एक्यूरेट है क्या नहीं? आ, क्या आपको भी लग रहा है कि ये एग्ज़ाम्स आगे पीछे होंगे, जुलाई तक जा सकते हैं या पूरा कैंसिल हो सकता है? आपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बट मैं फिर से जाने से पहले ये बताना चाहूँगा कि जिन्होंने प्रिपरेशन रोका है बहुत बड़ी गलती की है, पॉज भी किया है बहुत बड़ी गलती की है। प्रिपरेशन को मत रोकिए, आगे बढ़ते रहिए। दो महीने बाद जून में या तो तीसरे हफ्ते में या फिर चौथे हफ्ते में एग्ज़ाम पक्का है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक ज़रूर करिए और इस वीडियो को शेयर भी करिए। Thank you for watching and happy learning.